गोरिला शित्र के ग्राम बेल गहना टोला के पास महिला के हत्या कर्शव को जला दिया गया आशंका जताई जा रही कि हत्यारों ने शाक्षे मिटाने क्ले सी कुरूता की है पुलिस इस मामले में हत्या का अपराद दर्जगर जाच कर रही है गौरला पुलिस के अनुसार घटना बेलगना टोला अहिरन टोला की है यहां रहने वाला प्रकाश भारिया पंच है वहर अविवार की सुबा करीब 10 बजे तलवा टोला से बेलगना हा टोला जाने के लिए निकला था इसी बीच रासे में उसे अहिरन टोला निवासी शांती आदव आवाज लगाने लगी उसमें प्रकाश से अल्टाफ के खेत में घुसे अपनी गायवा बेल को खदेड कर लाने के लिए कहा मवेशी फसल को नुकसान पहुटा रहे थे इसी पर वा खेत में गायवेल को खदेड ने गया वहाँ पर जोपडी थी जिसमें करीब 2 साल से सरीता भरिया अकेली रहती थी वह मजदूरी कर गुजारा करती थी तभी प्रकाश की नजर धूपडी की पास पेड़ावट में शजविख्षत लाश पर पड़ी उसने इसकी जानकारी शान्तिवाई सहित आसपास के लोगों को दी पुलिस ने रविवार को पंचनामा करने के बाद धाराओं के तहद अपराद दर्स कर लिया है पुलिस हत्यारों की जानकारी जुटाने की कोशिश कर रही है राम प्रकाल भरिया आने आके रिपोर्ट कराया था कि यह जो मुहम्मद करताफ है उनके खित में एक जली होस्ते में लाश पड़ी है जाके देखने पर पता चला कि यह सरीता कुछ चिरी बढ़िया की लाश थी जिसे किसी अल्यात आन्मी ने त्यार करके उसकी इलाश को जलागा है नटने इसलों को देखके लग रहा है कि धर के दरवाजा के पास अंधर समय होंगे और उसके धर से लेकर चालिस करन में दूरी पे पिडिता के जाके उसके साथ गजना धरिक किया गया है जो गाव उसकी कुस्टी ने हुख़ाइए पीम रिपोर्टरिस बार पी पिश्टी पर भी जाना धरिका गया